Hello my dear students, welcome to the second lecture of functions. बेटा लास्ट क्लास में Functions की जो छः सात प्रॉपर्टीज आपने पढ़ी थी, डेफिनेशंस, ऑब्जर्वेशंस, उसमें सारा रिकॉल कर लीजिएगा। बट उसमें से जो सबसे ज़रूरी चीज़ है वो है well defined, one one, onto की समझ। गिवन क्वेश्चन अगर आपको दिया गया है तो उसमें वेल डिफाइंड चेक करना, वन वन चेक करना, ऑन टू चेक करना, और जो मैंने आपको मेथड्स बताए थे, ट्रेडिशनल मेथड्स भी बताए हैं और कुछ ग्राफिकल मेथड्स भी बताए थे, तो वो सब आज हम अप्लाई करेंगे। बेसिक लेवल के क्वेश्चंस के साथ साथ आज एंट्रेंस एग्जाम के कुछ बहुत अच्छे क्वेश्चंस भी होने वाले हैं। आइए क्लास शुरू करते हैं। देखो मेरे बेटा, एग्जाम्पल नंबर वन, जो भी एग्जाम्पल अभी आपके सामने लिखा जा रहा है, आपको यही तीन चीज़ें चेक करनी है कि बेटा well defined, one one, onto है या नहीं है, है या नहीं। एग्जाम्पल नंबर वन, बच्चों वाला example, define f from real line to real line given by f x equal to mod x. Mod x का ग्राफ तो हमें पता ही है, थोड़ी देर के लिए ग्राफ भूल जाइए और वैसे ही देखते हैं बच्चों वाली चीज़। भाई बच्चों वाले एग्जाम्पल है तो बच्चों की तरह देखते हैं। जैसे भी देखिए, रियल लाइन को आप दो भागों में सेपरेट कर सकते हैं, एक तो आर प्लस और एक आर माइनस। जीरो बाउंड्री पे बिठा देते हैं, जीरो को बाउंड्री पे बिठा देते हैं, यहाँ बिठा देते हैं जीरो, ठीक है ना, कंफ्यूजन तो कोई है नहीं। तो बेटा एफ एक्स मॉड एक्स है, अगर आप केयरफुली देखें आप बच्चे, तो मेरे बेटा वन का आंसर माइनस वन का आंसर दोनों पॉजिटिव है, सेम ही आएगा बल्कि। ऐसे ही टू का आंसर माइनस टू का आंसर वो भी पॉजिटिव है। तो यहाँ दिख रहा है आप सबको कि सारे एलिमेंट्स उठ के आर प्लस, मतलब सारे एलिमेंट्स का इमेज उठ के आर प्लस में जा रहे हैं, और एटमोस्ट जीरो का इमेज लेंगे तो जीरो आ जाएगा। तो आर माइनस यानी किसी भी नेगेटिव नंबर का आपको प्री इमेज नहीं मिल रहा। एक चीज तो बच्चे को डायग्राम बनाते ही क्लियर हो गई है कि मॉड का आंसर क्योंकि नेगेटिव नहीं आएगा तो बेटा ये फंक्शन ऑन टू तो हो नहीं पाएगा। अच्छा जी सर ऑन टू नहीं है, what about one one, जैसा कि मैंने अभी बोला इन दोनों का इमेज सेम है, इन दोनों का इमेज सेम है, तो कोई भी पॉजिटिव एक्स और कोई भी नेगेटिव एक्स दोनों का इमेज सेम आएगा, ठीक है। टेन का इमेज और माइनस टेन का इमेज आंसर सेम आ रहा है, मॉड लेके सेम आ रहा है, तो this function is onto no, this function is one one no, ये ऑन टू वन वन कुछ भी नहीं। अच्छा जी, इसी तरीके से example number two last class में आपको बता दिया गया था। अच्छा यहाँ पे अगर ग्राफिकली बना लेते तो बेटा तो कोई आफत नहीं आ जाती, ऐसे ही तो बनता है, ये मॉड एक्स का ग्राफ है आप सबके सामने। वेल डिफाइंड मैंने चेक नहीं किया, बताया नहीं, कोई बात नहीं। देखो बेटा ये आपके सामने डिस्टिंक्ट, सॉरी, अगर कोई एलिमेंट लेंगे आप यहाँ एक्स वाई जेड करके तो उसका जो इमेज आएगा यूनिक आएगा, यूनिक आएगा, well defined is okay. One one इसलिए नहीं है, वो तो दिख रहा है आप, आप लोगों को सबको ग्राफिकली।
कि जितना इमेज वन का आएगा, उतना ही इमेज माइनस वन का आएगा। जितना इमेज टू का आएगा, उतना ही इमेज माइनस टू का आएगा। तो दिस फ़ंक्शन डिस्टिंक्ट पॉइंट्स की डिस्टिंक्ट इमेजेस नहीं बन रही वन वन नहीं। ऑन टू अब भाई ऊपर वाले एलिमेंट यस सही सुना आपने, ऊपर वाले एलिमेंट्स अगर यहाँ एलिमेंट लेंगे वाई एक्सिस पे तो बेटा उन सबको तो प्रीमेज टकरा रहा है, दिख रहा है आपको प्रीमेज आ जाएगा बट नेगेटिव वाले का कोई प्रीमेज नहीं आएगा। ठीक है ना, ये मैं सब लास्ट क्लास में करा चुका हूँ तो this this is the idea अच्छा जी, अब आगे बढ़ते हैं। इसको रहने दो। ये बेसिक है बेटा बेसिक है बेसिक देखो f from R to R given by f x equal to x minus three इसको देखते ही आंसर आ जाना चाहिए। वेट फॉर अ सेकंड देखते ही आंसर कैसे आएगा सर सुनो मेरे बेटा, अगर कोई बच्चा जैसे ग्रेजुएशन में एग्जामिन करता है वेल डिफाइंड कैसे करते हैं वन वन कैसे करते हैं ऑन टू कैसे करते हैं वेल डिफाइंड के लिए x equal to y implies f x is f y one one के लिए उल्टा हो जाए ऑन टू के लिए प्री इमेज निकाल, सब कुछ। अरे भाई इसका ग्राफ बना लीजिए। विद इन सेकेंड्स आपका आंसर आएगा सेकेंड्स ग्राफ भी छोड़ो थोड़ी देर के लिए, छोड़ दो। मेरे बेटा ये बताओ। हाँ जी, आप ही लोगों से पूछ रहा हूँ। Is it of the type हाँ जी, बिल्कुल। बेटा this is y is equal m x plus c ठीक है? तो दिस इज़ अ लाइन अब उसको ग्राफ कैसे बने? देखिए, यहाँ मैं coordinate wise x y put करके नहीं बता रहा जस्ट आइडिया दे रहा हूँ आप लोगों को मेरे बेटा। ये टू एक्स माइनस थ्री है। हाँ जी टू एक्स माइनस थ्री है। तो two x minus three will be some line अब ऑब्वियसली बिकॉज़ यहाँ पे कांस्टेंट टर्म प्रेजेंट है तो ओरिजिन से तो पास करें यू नो कहाँ कहाँ से पास करें, देख ही लेते हैं। बेटा इसमें अगर मैंने x को ज़ीरो पुट किया तो y माइनस थ्री आया, यानी यहाँ से, और जब y को ज़ीरो किया तो x आया आपका थ्री बाई टू यानी यहाँ से तो it will be something like this ऐसी सॉरी इस तरीके से लाइन बनेगा, ये f का ग्राफ है। मेरे बेटा लास्ट क्लास याद करके बताइए आप सभी लोग, क्या ये फ़ंक्शन वेल डिफाइंड है? बिल्कुल। क्या ये फ़ंक्शन वन वन है? डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स के डिस्टिंक्ट इमेजेस बन रही है? बिल्कुल। क्या ये फ़ंक्शन ऑन टू भी है? समझ में आ गया? हो गया क्वेश्चन खत्म। और वहाँ पूरे थीसिस थोड़ी ना लिखनी है, आइडिया तो चाहिए। So this is one one yes this is onto yes well defined तो आपके सामने है ही। सबको क्लियर हो गया? मैं लास्ट क्लास में बता चुका हूँ, अच्छे से देख लीजिए। मैं बोर्ड भर दूँ और गड़बड़ कर दूँ वो मेरा इरादा नहीं है, मैंने आपको आइडिया देना था, मैंने दे दिया। समझ में आ गया? यस गुड अब देखिए ये बेसिक एग्जाम्पल्स के बाद अब एंट्रेंस एग्जाम के कुछ क्वेश्चंस पहले थोड़ा डरा देते हैं आपको। देखो बेटा, पहला क्वेश्चन NET का होगा, अगला जैम एमएस का होगा स्टैट्स का, फिर NET का है, और फिर बड़े खतरनाक क्वेश्चन है भाई। ये देखिए फिर NET का है, सच में डेंजरस क्वेश्चन है, तैयार हो जाइए, मज़ा आ जाएगा आपको पढ़ के, आना भी चाहिए। हाँ जी, ये क्वेश्चन मुझे बहुत पसंद है, जब से आया है 2018 से, तब से मैं लगातार एंट्रेंस एग्जाम्स में कराया जा रहा हूँ, कराया जा रहा हूँ, कराया जा रहा हूँ, छोड़ता नहीं हूँ मैं, कुछ भी करके इस क्वेश्चन को नहीं छोड़ता हूँ।
Consider the mapping f from Q to R defined by this thing and this thing. अच्छा, पहले ये नोटेशन समझने में और समझाने में ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, नहीं लेंगे ज़्यादा टाइम भाई, ना तुम्हारे पास टाइम है ना मेरे पास टाइम है। अगर रैशनल नंबर लिखा जाए तो वो पी बाई क्यू करके ही लिखा जाता है, ठीक है जी। अब ये तो सबको पता है कि पी एंड क्यू इंटीजर्स होने चाहिए और आपका क्यू जो है वो नॉन जीरो होना चाहिए, दिस इज फाइन। अच्छा एक बात बताओ आप मुझे बेटा, फाइव बाय टेन लिखेंगे या वन बाय टू लिखेंगे? अब जाहिर सी बात है बच्चा फाइव बाय टेन लिख, लिखने के बजाय वन बाय टू लिखना ज़्यादा पसंद करेगा। इसी तरीके से, इसी तरीके से बेटा थ्री बाय ट्वेंटी सेवन लिखोगे या, समझ रहे हैं क्या लिखोगे? Something called lowest form. Lowest form, lowest form में इन दोनों का जो एच सी एफ है वो वन हो जाता है। मतलब जैसे मेरे पास लिखा है टू बाई थ्री, तो H C F of two and three यानी जी सी डी। भाई बच्चों को तो सब कुछ बताना पड़ता है, समझ में आया? अब पहले पढ़िए क्या लिखा है। R is of the form P by Q, P integer है, क्यू नेचुरल होने की वजह से जीरो का ऑप्शन गया। ये जो, ये जो चीज़ है बेटा, इसको देख के डरो मत, कल को बड़े-बड़े एग्जाम्स देने हैं, आप परेशान हो जाएँगे। अगर गिवन क्वेश्चन ही आपको समझ में नहीं आ रहा तो आप अटेम्प्ट कैसे करोगे, आगे कैसे बढ़ोगे? समझ में आ गया? अब फंक्शन देखते हैं क्या है। F from Q to R given by zero का इमेज तो जीरो है, लेकिन बाकी सबका इमेज क्या है? ये आर की जगह जरा पी बाई क्यू लिख के देखते हैं। तो बेटा वो कह रहा है, अब कह रहा है तो बात भी सुननी पड़ेगी। वो कह रहा है F of P by Q का जो आंसर है वो है P divided by ten power Q. बस इतनी सी बात है। वो जी सी डी वी सी डी आप देखते रहिएगा। अब मैं ज़रा इसको डायग्रामेटिकली आप सबके सामने प्रेजेंट कर दूं। कुछ बच्चों ने ये क्वेश्चन पहले भी किया है, कोई बात नहीं, घबराओ नहीं, अभी सब होगा। हाँ जी, पूरे रियल लाइन को आप दो भागों में सेपरेट कर सकते हैं। आप सब लोग, आप ही से बात कर रहे हैं, कोई और तो है नहीं है। एक ले लो रैशनल और एक ले लो इरेशनल, पूरी रियल लाइन दो में सेपरेट हो जाएगी। अब देखते हैं ये क्या कह रहे हैं भाई साहब। एक तो उन्होंने जीरो का इमेज जीरो दे दिया, ठीक है जी, और रैशनल नंबर का पी बाई क्यू का image P by ten power Q. देखो मेरे बेटे, यहाँ कुछ भी रखेंगे, मान लीजिए यहाँ रखा आपने टू बाई थ्री, तो टू बाई थ्री का आंसर कितना आ रहा है? Two divide by ten power three. भाई ये रैशनल का आंसर तो रैशनल ही है। और देख लो F of five by seven का आंसर कितना आ रहा है? Five divide by ten power seven. बेटा रैशनल का आंसर तो रैशनल है, यहाँ से कुछ भी पिक कर लीजिए, सही सुना आपने बेटा, कुछ भी पिक करो, सब कुछ उठ के रैशनल में घुस रहा है। नजर आ गया? ये इतनी चीज तो कोई भी ऑब्जर्व कर सकता है। यहाँ किसका प्रीइमेज नहीं मिलेगा आपको, अगर कोई इरेशनल नंबर ले रहे हैं तो उसका कोई प्रीइमेज नहीं मिल पाएगा। क्लियर हो गया? तो ऑन टू का ऑप्शन तो गया, ये फंक्शन ऑन टू नहीं हो सकता, ये फंक्शन ऑन टू नहीं हो सकता।
नेक्स्ट, क्या ये फंक्शन वन वन है? भाई इसकी शक्ल इतनी अच्छी नहीं है कि बच्चा तुरंत जैसे इस, अ, कॉलेज लेवल में करता है f x equal to F Y implies x equal to Y, किसी में दम नहीं उस मेथड से निकाल लें। समझ में आ रहा है? थोड़ा क्लासेस करिए, थोड़ा शांति शांति से क्वेश्चन अटेम्प्ट करने की कोशिश किया कीजिए, उसके ऊपर नहीं चढ़ना है। समझ में आ रहा है? शांति से, दिमाग शांत करके देखो, ध्यान से देखो। हाँ जी, अगर इसी को फॉलो करेंगे मेरे बेटा तो ये बताइए what is F of P की जगह पी है लेकिन क्यू की जगह ten power, ten power Q है, तो what is F of, thank you very much, ten power three का टेन पावर थ्री ऊपर और डिनोमिनेटर में क्यू की जगह टेन पावर क्यू यानी थ्री की जगह टेन पावर थ्री, अरे भाई तो वन आ गया। तो यही काम जरा आप यहाँ भी कर दो। सही सुना बेटा आपने, ten power seven divide by seven, समझ गए मेरे, मेरे बेटा? समझ तो गए होंगे, और ले लो कोई बात नहीं। अरे कहाँ भाग रहे हो भाई, ठीक है ना। I hope this is very very clear to all of you. Clear है? यहाँ डिफरेंट एलिमेंट्स का ये ten power three by three is different from ten power seven by seven is different from ten power eleven by eleven, लेकिन आंसर सबका सेम आ रहा है। अब आप बताइए क्या ये फंक्शन वन वन होगा? ना तो ये बेचारा वन वन है, ना ये बेचारा ऑन टू, कुछ भी नहीं है। तो इसमें फोर्थ ऑप्शन ही करेक्ट है। जिन बच्चों ने पहले किया है क्वेश्चन अच्छी बात है, और अभी देखते रहिए नए क्वेश्चंस भी आएंगे। तो इसमें चौथा ऑप्शन करेक्ट है। आप, आप सबको बात समझ में आ गई? क्वेश्चन इतना प्यारा है, 2018 ऑनवर्ड्स जब से आया है तब से हर बार करा रहा हूँ, बीच में कोरोना वगैरह भी आ गया था, फिर भी पढ़ाना तो नहीं छोड़ा हमने, हम, हम तब भी कराते हैं। तो बेटा यहाँ F of P by Q का आंसर है P by ten power Q. तो यहाँ से आपको दिख गया रैशनल पॉइंट्स की इमेजेस रैशनली बन रही हैं, इररेशनल का कोई प्री इमेज बन ही नहीं पाएगा, बन ही नहीं पाएगा। और वन वन के लिए आप इस तरीके से चल सकते हैं। I hope this is very very clear to all of you. Next, हाँ जी, next challenging problem. Let f from R to R be given by fx is equal to x into x minus 1 x minus 2. अब ये इसको करेंगे उसके पहले दो तीन चार चीज़ें ज़रा मैं रिकॉल कर लूँ। हालांकि बच्चों को रियल एनालिसिस बहुत ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन यहाँ हम बहुत तरीके से रियल एनालिसिस यूज़ करेंगे और आप देखिएगा ज़रा ध्यान से, एवरीवन, सभी बच्चे देखें। देखो मेरे बेटा, एफ एक्स इक्वल टू ये एक पॉलिनोमियल है। अगर किसी स्कूल के बच्चे को ये इक्वेशन दी जाए और पूछा जाए इसके रूट्स बताओ, किन किन पॉइंट्स पे जीरो हो सकते हैं, इस क्यूबिक इक्वेशन के रूट्स क्या क्या है, तो वो इमीडिएटली कहेगा जीरो पे जीरो है, वन पे जीरो। आ यस यस, सही सुना बेटा मेरे। एफ जीरो देखो, अगर एफ एक्स ऐसा है X into x minus one into x minus two. तो एफ जीरो जीरो है, एफ वन भी जीरो है और एफ टू भी जीरो है। किसी किन्हीं दो को पकड़ लीजिए। Clearly F one, yes yes yes, सही समझा, एफ वन एफ टू के बराबर है बट वन टू के बराबर नहीं है। तो इस इंफॉर्मेशन से क्या पता लगा, वन वन तो गया इसका, तो ये वन वन तो हो नहीं सकता। अब बाकी दो ऑप्शंस टैकल करने के लिए ऑप्शन समझ में आ रहे हैं ना, क्या लिखा है, one one onto, this means one one है ऑन टू नहीं है, दिस मीन्स वन वन नहीं है, यार यू नो यहाँ टाइम थोड़ा ना खराब करेंगे इन चीज़ों को लिखने में। आगे देखो बेटा, वन वन तो है नहीं, बाकी दो ऑप्शंस को टैकल करने के लिए आपको ऑन टू नेस भी एग्जामिन करना पड़ेगा। अब वो ऑन टू नेस कैसे एग्जामिन करेंगे, ये इसका प्री इमेज, किसी का भी प्री इमेज निकाल के बता दो। अगेन ट्रेडिशनल मेथड से क्वेश्चन नहीं होगा, सुनाई दे रहा है क्या कह रहा हूँ, नहीं होगा वैसे जैसे कॉलेजेस में करते हैं वैसे नहीं होगा। अरे भाई एंट्रेंस एग्जाम देने जा रहे हो, टाइम पास करने जा रहे हो क्या, फिर कल को रिसर्चर बनेंगे, कुछ ऐसा पढ़िए ना कि काम हो आपका। हाँ जी, लुक एट दिस, मैंने बोला था थोड़ा सा रियल एनालिसिस यूज होगा, लेकिन वो बहुत मीठा है, मिठास भरा है। क्या मिठास है इसमें सर? देखो मेरे बेटा, अगर मैं इस फंक्शन को अलग से पढ़ूं, अलग से मतलब आप सभी को पता है, आप सभी बच्चों को पता है क्या मेरे बेटा, ये पॉलिनोमियल है, सही सुना आपने, थर्ड डिग्री पॉलिनोमियल। जहाँ आपने और हमने लिख दिया पॉलिनोमियल, वहीं वो कॉन्टिन्यूअस हो गया, वहीं वो डिफरेंशिएबल हो गया। सर कॉन्टिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी से बड़ा डर लगता है। अरे भाई कॉन्टिन्यूअस से डर लगता है, डिफरेंशिएबल से डर लगता है, लेकिन पॉलिनोमियल से तो डर नहीं लगता। आपने दिल से पूछी, नहीं लगता ना, ये पॉलिनोमियल है यार, पॉलिनोमियल है, तो सब जगह कॉन्टिन्यूअस होगा, सब जगह डिफरेंशिएबल होगा। मतलब अगर, अगर नौबत आती है इसका ग्राफ बनाने की, तो पूरी रियल लाइन पे ये ग्राफ कहीं भी ब्रेक नहीं होना चाहिए और पूरी रियल लाइन पे कहीं भी शार्प एज नहीं होना चाहिए। शार्प एज का मतलब जहाँ आपको टेंजेंट निकालने में परेशानी है। भाई टेंजेंट निकालने में परेशानी वहीं तो होती है जहाँ ग्राफ में वी बन जाए। यू शेप बन रहा है तो टेंजेंट तो आ ही जाएगा, लेकिन वी बन रहा है तो टेंजेंट नहीं आएगा। अच्छा यहाँ टेंजेंट कहाँ से आ गया सर? बेटा उसको छोड़ो और यहाँ देखो जरा, देखो मेरे बेटा ऑन टू एग्जामिन करवा रहे हैं आपको रिसर्चर की तरह। हाँ बहुत सोच समझ के करा रहा हूँ क्वेश्चन, मेरा तो दिमाग ही खराब हो गया जो ऐसा क्वेश्चन लेके आ गए मैं, है ना। अरे छोड़ो, देखो सामने इसको लिखा है ऐसे, क्या फायदा हुआ सर? देखिएगा भाई, नोट देखिएगा जरा ध्यान से आप सभी लोग। What is F infinity? Sir ये क्या कर रहे हो, इसमें इन्फिनिटी कैसे डाल? अरे कौन कह रहा है डालने के लिए यार, लिमिट लगा लो ना, लिमिट लगा लो। As x tends to infinity this is zero, as x tends to infinity this is zero, तो यहाँ से पूरा वन आ गया, यहाँ से पूरा वन आ गया और यहाँ से इन्फिनिटी आ गया, तो एफ इन्फिनिटी इन्फिनिटी दिख रहा है मेरे बेटा। अच्छा जी, what is f minus infinity? Again minus infinity पे ये टू बाय माइनस इन्फिनिटी, ये जीरो, यानी ये एक्सप्रेशन वन हो गया। सिमिलरली ये एक्सप्रेशन भी वन हो गया।
तो यहाँ से वन, यहाँ से वन और ये माइनस इन्फिनिटी। अच्छा जी, बड़ी खुशी की बात है। अब जरा एक रफ टफ ग्राफ बना के आपको दिखाया जाए। और बेटा समझदारी से काम करिएगा, मूर्खों की तरह नहीं। आ, आप इसे बात कर रहा हूँ, समझदारी से काम करना है हम सबको, मूर्खों की तरह काम नहीं करना। ये इन्फिनिटी माइनस में है, ये इन्फिनिटी प्लस में है और ये आपका जीरो है। हाँ जी, एक रफ ग्राफ देखिए बेटा, इन्फिनिटी पे इन्फिनिटी ग्राफ है, ठीक है जी, माइनस इन्फिनिटी में माइनस इन्फिनिटी ग्राफ है और जीरो पे जीरो है। यहाँ पे ये जो तीन मैंने स्टार लगाए हैं, ये ग्राफ, ये ग्राफ इन तीनों स्टार से पास करना चाहिए। अब मैं पॉसिबिलिटीज बता रहा हूँ, जस्ट प्लीज बेटा, बिल्कुल बच्चों की तरह, ठीक है। अब ये नहीं कि मैंने कुछ गलत बना दिया है यहाँ तो आप पीछे पड़ जाओ, सर इसके रूट्स तो यहाँ यहाँ थे। जरा ध्यान से सुनिएगा, देखिए बच्चा कैसे सोच सकता है, आप लोग बच्चे हैं कैसे सोच सकते हैं कि भाई मान लीजिए ग्राफ ऐसे बनता, मान लो दिस वाज अ पॉसिबल, वो स्टार वहाँ जुड़ जाएगा, रुको, मान लो ग्राफ ऐसे बनता, ठीक है, सपोज, तो इन्फिनिटी पे माइनस इन्फिनिटी पे माइनस इन्फिनिटी है, इन्फिनिटी पे इन्फिनिटी और जीरो पे जीरो है। बट जैसे कि आपको दिख रहा है इस क्यूबिक पॉलिनोमियल के तीन रूट्स होने चाहिए। अगर तीन रूट्स होने चाहिए तो तीन जगह कट करेगा ना, वो तीन जगह कौन कौन सी है, जीरो पे कट करेगा, वन पे कट करेगा, टू पे कट करेगा। तो बच्चों की तरह काम कर लीजिए, कोई परेशानी थोड़ी ना है। तो जीरो पे कट लग रहा है बेटा, वन पे कट लग रहा है, टू पे कट लग रहा है, ठीक है। अब मैं भाई मैं पॉसिबल ग्राफ बना रहा हूँ, प्लीज सब बच्चों को कॉन्टिन्यूटी डेरिवेबिलिटी पे कमांड नहीं होता है। This is just to show you कि क्या चीजें आ सकती हैं, क्या चीजें आ रही हैं एग्जाम में, कैसे डील करोगे भाई। वो F X equal F Y करके कर लोगे, कभी भी नहीं होगा। वैसे देखिए जरा ध्यान से, वैसे नहीं होता ना उस तरह से क्वेश्चन होते तो दुनिया के सारे बच्चों का सिलेक्शन हो जाता, सिलेक्शन होता ही कहाँ है। तो मैं दो पॉसिबल ग्राफ बना के बता रहा हूँ आपको, एक तो ये पॉसिबिलिटी है और दूसरी पॉसिबिलिटी मैं अलग से बता देता हूँ इधर। चलिए ठीक है, देख लीजिएगा, कोई बात नहीं। इसके तीन रूट्स थे हमारे, ज़्यादा ज़्यादा पढ़ा देते ना कैलकुलस तो बच्चे हिल जाते हैं। देखिए कोई बात नहीं। माइनस इन्फिनिटी पे यस, सॉरी, माइनस इन्फिनिटी पे माइनस इन्फिनिटी था, इन्फिनिटी पे इन्फिनिटी था, जीरो पे जीरो था और वन पे भी जीरो है, टू पे भी। ये ग्राफ इसी तरीके से बनेगा बेटा। अगर ये ग्राफ है, अगर ये ग्राफ है तो लास्ट क्लास का ग्राफिकल अप्रोच, आप इसे कह रहा हूँ, लास्ट क्लास का ग्राफिकल अप्रोच याद कर लीजिए जरा। हाँ जी, क्या पॉजिटिव नंबर्स के पास प्री इमेजेस आ रही हैं? डेफिनेटली आ रही हैं, देख लो, दिखाई दिया। क्या नेगेटिव नंबर्स के पास भी प्री इमेजेस आ रही? समझ में आ गया मेरे बेटा? I hope this is very very clear to all of you. अब बताइए क्या सभी एंगल से ये ग्राफ ऑन टू नहीं? बोलो मेरे बेटा, क्लियर हो गया? तो ये क्या है और क्या नहीं है? ये फंक्शन वन वन तो नहीं है, लेकिन ये फंक्शन ऑन टू है। I hope this is very very clear to all of you.
हाँ जी, ये फंक्शन वन वन तो है नहीं, ये रिपीट हो रहा था तीन जगह, लेकिन ये ऑन टू हंड्रेड परसेंट आएगा। इसमें which option is correct option मेरे बेटा? सी ऑप्शन करेक्ट है। अप्रोच समझ में आ गया? पॉज करके अच्छे से नोट्स बना लेना, खूब अच्छे से लिख लेना। इसी तरह के क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में। और ज़रा देखिए ट्रेडिशनल मेथड जो आप करते हैं वन वन के लिए और ऑन टू के लिए, वन वन के लिए क्या करते हो बेटा? F x equal to F y implies x equal to y, वो तो यहाँ काम ही नहीं आएगा, हो ही नहीं पाएगा वैसे। ट्रेडिशनल मेथड ऑन टू के लिए क्या करते हैं? Let y belongs to codomain to show y as a, कहाँ से निकालोगे प्री इमेज? सब कुछ आना चाहिए, अलजेब्रा एनालिसिस सबका मिक्सअप आता है। उनको चाहिए ही ऐसा बंदा, ऐसा स्टूडेंट चाहिए ना जो काम कर सके, जो आराम आराम में बैठा है, चार चीजें पढ़ ली, सोच रहा है वही एग्जाम में आएगा, या चा, चार क्वेश्चंस कर लिए, सोच रहा है ऐसे क्वेश्चन आएगा एग्जाम में। ऐसे बच्चे थोड़े ना कुछ कर नहीं पाते ऐसे बच्चे। तो थोड़ा माइंड ओपन कीजिए, जानबूझ के ये इतना अच्छा क्वेश्चन आपको कराया गया। चलिए, I hope this is very very clear to all of you. Thank you. आगे चलो। हाँ जी, इस क्वेश्चन की मैं क्या तारीफ करूँ। देखो मेरे बेटा, कई बच्चे ऐसे होंगे जो वीडियो देख रहे हैं और जिन्होंने ये क्वेश्चन हमारे साथ पहले भी किया है। सही सुना आप लोगों ने बेटा, इस क्वेश्चन के इतने अलग-अलग, इतनी तरह से सॉल्यूशन दिए जा सकते हैं कि आप भी चौंक जाएंगे। जब हमारे सामने आया, मेरे सामने आया, मैं अपना पर्सनली बता रहा हूँ, तो मेरे को भी अचंभा हुआ रही, तो ऐसे भी हो जाएगा, ऐसे भी, सच में, सच में देखिएगा जरा, दिखाते हैं आपको। Let f from x to x, अब x to x मतलब x is any set, any set, real line भी ले सकते हैं। तो let f from x to x be such that f of fx is equal to x for all x belongs to x. Then 1 1 on 2 है नहीं है, वही सारे चार चार ऑप्शंस। बेटा इसका मेथड देखना जरा, क्या क्लासिकल मेथड है, ऑल ऑफ यू आज की क्लास में भी करो और आगे जो नेक्स्ट क्लास है उसमें भी कराऊंगा आपको। मतलब, मतलब मेथड बता रहे हैं अलग अलग कि कैसे कैसे ये क्वेश्चन हो सकता है। बहुत ध्यान से देखिएगा, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है भाई, मुझे बड़ा प्यारा लगता है। Now can you think of a function जिसके लिए ये चीज वैलिड हो जाए? भाई ये क्वेश्चन हर उस फंक्शन के लिए वैलिड है जिसके लिए, जिसके लिए, uh, this, this question is valid for every that function which satisfies this condition. Okay, okay, ऐसा फंक्शन सोच लेते हैं, सबसे सिंपल तो यही होगा। ध्यान से देखिएगा मेरे बेटा, अगर आपने और मैंने एफ एक्स को एक्स चूज कर लिया for all x belongs to capital X, हाँ जी, तो यहाँ तो दिख ही रहा है आपको कि बेटा एफ ऑफ एफ एक्स यानी एफ ऑफ एक्स यानी एक्स, तो ये फंक्शन ये कंडीशन सेटिस्फाई कर रहा है। अगर मैं रियल लाइन पे एक्स को आर ले लूं, अगर मैं, अगर मैं रियल लाइन पे ये फंक्शन बनाऊं, आप तो सहयोग दोगे ना, आप तो दे ही रहे हो सहयोग, और दीजिए।
हाँ जी ऑल ऑफ यू बेटा अगर रियल लाइन पे ये फंक्शन बनाया जाए एफ एक्स इक्वल एक्स, तो ये देख के बताइए जरा वन वन है या नहीं है, ऑन टू है नहीं, हंड्रेड परसेंट इससे बढ़िया तो कोई फंक्शन ही नहीं हो सकता। तो पहला ऑप्शन करेक्ट दिख रहा है, बाकी कोई भी ऑप्शन करेक्ट नहीं है, ठीक है। एक बार कोई एग्जाम्पल लेके, हाँ आप इसे कह रहा हूँ, एग्जाम्पल लेके अगर ऑप्शन डिस्कार्ड हो गए तो दूसरा एग्जाम्पल लेने की जरूरत नहीं है भाई। डी कह रहे हैं ना तो वन वन है ना ऑन टू, नहीं भाई ये तो वन वन भी ऑन टू भी है। सी कह रहे हैं वन वन होगा, सॉरी वन वन नहीं होगा, ऑन टू, वो सारी चीज़ें गलत है। तो बी गया, सी गया, डी गया, ए बचा है। जस्ट वेट, जस्ट वेट, क्या ऐसा कोई दूसरा फंक्शन भी लिया जा सकता? देखते रहिएगा आप, चुपचाप देखते रहिए। एक फंक्शन तो ले लिया आपने आइडेंटिटी, बच्चे खुश नहीं है सर आइडेंटिटी के अलावा भी कुछ लो ना, एक ही तो फंक्शन, दूसरा ले लो भाई। देखो ध्यान से देखते रहिए। Let me choose f x equal to minus x. अच्छा, क्या ये वैसा फंक्शन है जिसके लिए f of f x x आए? अभी देख लेते हैं। This is equal to f of minus x. हाँ जी, एफ ऑफ एक्स यानी माइनस एक्स, तो what is f of minus x? Thank you very much, समझ में आ गया। तो दिस इज अनदर फंक्शन, यानी इस बार ग्राफ बनेगा f x equal to minus x. अभी देखते जाओ कि कैसे कैसे ये क्वेश्चन होगा। आप भविष्य के रिसर्चर हैं। हाँ जी, ये ब्लू में जो आपको ग्राफ दिख रहा है, जरा प्रैक्टिकली जो ब्लू में ग्राफ दिख रहा है, दिख रहा है एफ का ग्राफ है, क्या ये ब्लू वाला ग्राफ वन वन नहीं है? डेफिनेटली है। क्या ये ब्लू वाला, वाला ग्राफ ऑन टू नहीं है? डेफिनेटली है। तो अगेन डी गया, सी गया, बी गया, अब तो ए ही बचा। क्लियर हो गया बेटा? दो एग्जाम्पल लेके मैंने बता दिया कि क्या ऑप्शन करेक्ट है। आगे नहीं भागूंगा भाई, अभी टाइम है, अभी सीखने का समय अभी है। अभी आगे देखिए, मैंने बोला ना आपको इस क्वेश्चन के इतने सॉल्यूशन इतनी तरह से हो जाएंगे कि आप, आप भी खुश हो जाएंगे, मैं तो खुश हुई, आप भी खुश हो जाओगे कि ये क्या हो रहा है भाई। हाँ जी, अब आगे सुनो आप सभी लोग। देखो मेरे बेटा, अभी आपको ये क्वेश्चन कराया गया है दो अलग-अलग एग्जाम्पल्स लेके, और दोनों बार ए ऑप्शन ही करेक्ट हो रहे हैं, लेकिन एग्जाम्पल लेके थोड़ा ऑप्शंस हटा दिए आपने, और ये एग्जाम्पल लेके हमने लिए ही बेसिकली ऐसे एग्जाम्पल थे जिसमें पहले से ही वन वन ऑन था, ठीक है, और ये कंडीशन तो सेटिस्फाई हो ही रहा था। बट अगर बच्चा कहता है नहीं सर ये एग्जाम्पल लेके तो समझ में आ रहा है, एक्चुअल में कैसे हो, एक्चुअल में होगा कैसे, समझ में आया बेटा? बच्चा क्लासरूम में बैठा है, कह रहा है नहीं सर ये ऑप्शन करेक्ट है, हमें समझ में आ गया, अब जरा बता भी तो दीजिए प्रॉपरली कैसे आएगा, जरा देखिए ध्यान से देखिए ऑल ऑफ यू, बहुत ध्यान से देखिए। हाँ जी, ये गिवन है मेरे बेटा, F of f x equal to x for all x. आपको चाहिए वन वन और ऑन टू, प्रूव कर लो। वन वन के लिए क्या करते हैं, मैंने लेट किया एफ ए और एफ बी बराबर है। अगर मैं ये दिखाने में सफल हो गया कि ए और बी बराबर है तो वन वन आ जाएगा। मेरे बेटा अगर एफ ए एफ बी बराबर है, दोनों तरफ एफ लगा दो, वेल डिफाइंड फंक्शन में तो लगा ही सकते हैं। लो खत्म हो गया। हाँ जी, what is f of f A and what is F, ये गिवन तो है, नजर आया मेरे बेटा, क्यों अभी देखते जाओ। तो F A equal to F B से ए इक्वल टू बी आ गया, यानी वन वन हो गया। ऑन टू कैसे करेंगे सर? वन वन तो कर दिया आपने, अब ऑन टू भी बता दीजिए मेरे बेटा। ऑन टू के लिए क्या करते हैं? Yes, every element of codomain has a pre image, सही सुना आपने, बड़े आराम से हो जाएगा, कोई चिंता की बात नहीं है। ये ऐसे ही देख लीजिए। देखिए मेरे बेटा, f of f x is x, अब उल्टा पढ़ो उसको, एक्स को क्या लिख पा रहे हो? एफ ऑफ एफ एक्स। अगर यहाँ टेन होता तो टेन को क्या लिख सकते थे? एफ ऑफ एफ टेन, तो हो तो गया, क्या परेशानी है, आराम से हो जाएगा। अगर मैंने यहाँ कोई वाई लिया है तो क्या मैं वाई को ऐसे नहीं लिख सकता? बोलिए। हाँ डेफिनेटली हो तो गया क्वेश्चन का, तो क्वेश्चन ओवर, देखने वालों को दिख रहा होगा, आपको नहीं दिख रहा, कोई बात नहीं, क्या फर्क पड़ता है भाई, बहुत सारे अलग अलग मेथड से हो जाएगा। For any alpha belongs to capital X, clearly, clearly alpha can be written as f of f alpha. Clear हो गया? अब भाई अब आप झगड़ा नहीं कर सकते, ये फंक्शन वन वन भी हो गया तरीके से और ये फंक्शन ऑन टू भी हो गया। अब तो पक्का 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 ये ऑप्शन ही करेक्ट है। इन that case जब आपने प्रूव ही कर लिया है तो बीसीडी की तरफ तो देखने की भी जरूरत नहीं थी। I hope this is very very clear to all of you. कितने मेथड हो गए बेटा? तीन। एक मेथड और बचा हुआ है, वो नेक्स्ट क्लास में, मतलब ज्यादा मेथड्स हैं, जैसे जैसे क्लासेस आगे जाएँगे आपको आपके सामने नए नए मेथड्स आते जाएँगे। क्लियर हो गया? ये क्वेश्चन बड़ा प्यारा है भाई, लेकिन I hope this is very very clear to all of you. NET का क्वेश्चन था। नेक्स्ट, अब आइए इसमें एक और चैलेंजिंग प्रॉब्लम आ रहा है आपके सामने। मैंने बहुत नोटिस किया है, आप लोगों ने भी नोटिस किया होगा, वेल डिफाइंड के लिए, वन वन के लिए, ऑन टू के लिए, स्पेसिफिकली वन वन ऑन टू के लिए vertical line test, horizontal line test, मैंने लास्ट क्लास में भी हाथ जोड़े थे, आज भी हाथ जोड़ रहा हूँ। वो ठीक है अपनी जगह, लेकिन तुम्हारा हॉरिजॉन्टल और तुम्हारा वर्टिकल लाइन बन जाएगा, समझ में आया? इधर उधर हाई फाई कंसेप्ट्स में मत उलझिए। जो लास्ट क्लास में सर्कल्स बना के समझाया था, जो लास्ट क्लास में ग्राफ्स बना के समझाया था, वो तरीका बेस्ट है, उस तरीके से क्वेश्चन भी हो जाएगा, मेरी बात मानो। उन्नीस साल से पढ़ा रहा हूँ, ये बीसवां साल होने वाला है, समझ में आया? ऐसे चलिए आराम से काम हो जाएगा, इधर उधर उठा के फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं है। आओ, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है भाई। Consider a function f from R to R, then which of the following is are true? Again NET का क्वेश्चन है। हाँ जी, A part, B part, C part, D part. देखो भाई इतना सारा तामझाम लिख दिया, आप पहले डर गए। Just wait, just wait, let me show you something. हाँ जी, क्या वैसे ही, क्या वैसे ही कुछ इसमें नहीं था? इसमें भी तो बहुत सारा लिखा हुआ था, लेकिन ये तो बड़े आराम से हो गया। बेटा क्वेश्चन देख के डरना थोड़ा ना होता है यार, रिसर्चर के लिए तो क्वेश्चन है, आप ही लोगों के लिए तो है, ठीक से पढ़ा है तो डरना क्या। हाँ वो अपराध होगा अगर आप गिवन क्वेश्चन जो लिखा हुआ क्वेश्चन है उसको समझ नहीं पा रहे, वो तो भैया अपराध है। अब देख लीजिए किस कैटेगरी में आप। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, देखो बहुत आराम से हो जाएगा। Consider an, uh, consider a function f from R to R, then which of the following is a true? पहला part, f is not one one if the पता नहीं क्या क्या लिख दिया सर। अरे एक एक करके करते हैं ना, सब आएगा। क्यों, why do you worry, सब आएगा, सब कुछ हो जाएगा, एक एक ऑप्शन देखते जाइएगा। देखो मेरे बेटे वो क्या कह रहा है, f is not one one if the graph of f intersects some line parallel to x axis. पहले तो देखो यहाँ ये बनाया मैंने line parallel to x axis, ये लाइन है पैरेलल टू एक्स एक्सिस, ठीक है। अब वो क्या कह रहे हैं, the graph of f intersects some line parallel to x axis in at least two points. Okay, कम से कम दो पॉइंट्स में इंटरसेक्ट करना चाहिए। अब ग्राफ देखिए जरा आप सब लोग, बेटा ऐसा ग्राफ बनाएँगे जो इस ब्राउन वाली लाइन को दो जगह इंटरसेक्ट कर रहा है। हाँ जी देखिए जरा, फाइन। अगर ये ब्लू में ग्राफ है, आप इसे बात कर रहा हूँ, अगर ये ब्लू में एफ ग्राफ है, एफ, एफ का ग्राफ है, तो क्या मेरे बेटा ये वन वन होगा? बिल्कुल भी नहीं। दिख तो रहा है आपको दो डिफरेंट पॉइंट्स पे, इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे सेम इमेज आ रही है, डिफरेंट पॉइंट पे सेम इमेज आ रही है, तो वन वन नहीं होगा। तो ए ऑप्शन तो एकदम करेक्ट है, उसमें थोड़े ना आपको प्रूव करके दिखाएँगे। तो ऑब्जर्व करने वाली चीज है, जिसको ग्राफिकली ऑब्जर्व करना नहीं आता, ही और she is finished, नहीं होगा उससे क्वेश्चन। इसमें डिमोरलाइज होने की जरूरत नहीं है, सच स्वीकार्य है। देखिए ये पहला ऑप्शन करेक्ट है, ट्रू है। अब आते हैं बी पे। बी ऑप्शन क्या कह रहा है मेरे बेटा? हम्म, B option, f is one one if the graph of f intersects any line parallel to x axis at most once. कम, हाँ जी, एट मोस्ट वन, ज्यादा से ज्यादा एक बार ही कट करें। जस्ट सी, ध्यान से देखिएगा। देखिए ग्राफ अगर ऐसा है तो दिख रहा है आपको कि काम हो जाएगा, चाहे आप जो लाइन पैरेलल है वो ऊपर बनाए एक्स एक्सिस के या नीचे बनाए, एक बार कट लग रहा है यहाँ दिख रहा है आपको। अब यही चीज, यही चीज जरा एक्सपोनेंशियल में देखते हैं। हाँ जी, हाँ जी, आप ही से बात कर रहा हूँ मेरे बेटा। ये है ई पावर एक्स, ध्यान से देखना मेरे बेटा, गड़बड़ मत कर देना, हाँ कबाड़ा नहीं कर देना क्वेश्चन का।
Yes, a line parallel to x axis, ये एक जगह कट किया है इसको, लेकिन अगर मैं यही लाइन नीचे ले लूं तो एक भी जगह कट नहीं होगा। उसने क्या बोला है? एट मोस्ट वंस। हाँ जी, this is fine, this is perfectly alright. ये वाला ग्राफ भी वन वन है और ये वाला ग्राफ भी वन वन है, प्रैक्टिकली ऑब्जर्व करने वाली चीज है। तो बेटा ए ऑप्शन भी करेक्ट है, thank you. A option true है और बी ऑप्शन भी ट्रू है। I hope this is very very clear to all of you. अगर बच्चे ने लास्ट क्लास नहीं किया है, ग्राफिकल मेथड जो मैंने आपको समझाया था, ग्राफिकली फंक्शन को वन वन ऑन टू कैसे देखते हैं, वेल डिफाइंड कैसे देखते हैं, तो ये क्वेश्चन आप नहीं कर पाएंगे। हाँ, hi fi hi fi concepts करके अगर आपने vertical line test, horizontal line test वैसे ही पी लिया है, वैसे ही याद कर लिया है बिना समझे, मे भी क्वेश्चन हो जाए। अटकना स्वाभाविक है भाई, कोई नहीं रोक सकता है, it is inevitable. Question आपसे नहीं होगा अगर आप वो वाले अप्रोच नहीं लेंगे तो। रट्टा लगा के कहीं पेपर क्लियर होता है। आइए सी पार्ट पे आइए। सर्जेक्टिव, लास्ट क्लास याद करेंगे। इंजेक्टिव, सर्जेक्टिव, बाइजेक्टिव। इंजेक्टिव का मतलब बताया था वन वन, सर्जेक्टिव का मतलब बताया था ऑन टू, और बाइजेक्टिव, बाई मीन्स टू, उसका मतलब बताया था one one and onto both, दोनों होने चाहिए। अब जरा यहाँ आइए, सी पार्ट और डी पार्ट करने जा रहा हूँ मैं। F is onto, surjective का मतलब onto. If the graph of f intersects every line parallel to x axis, आओ जरा बेटा वही दो ग्राफ ले लेते हैं जो अभी लिए थे हमने। एक ले लेते हैं ई पावर एक्स, दूसरा ले लेते हैं एक्स क्यूब। बस वही एनालिसिस करना है हमें, एनालिसिस करना है। आइए, वो कह क्या रहे हैं, वो कह रहे हैं if the graph of f intersects every line parallel to x axis. हाँ जी, यहाँ आ जाओ, every line parallel to x axis. देखिए ये कट हो रहा है, ऊपर भी कट हो रहा है, नीचे भी कट हो रहा है, ये जो ब्राउन में लाइंस है, ओके यहाँ आ जाइए, यहाँ तो कट लग गया इस ग्राफ के ऊपर, यहाँ नहीं लगेगा। तो पहले वाला तो ऑन टू है मेरे बेटा, और दूसरे वाला ऑन टू नहीं है। क्लियर हो गया? तो आप देख सकते हैं वो कह रहे हैं f is surjective, onto होगा अगर ग्राफ इंटरसेक्ट करेगा हर लाइन को, हर लाइन को जो एक्स एक्सिस के पैरेलल है, तो ये ऑन टू दिख रहा है। हाँ जी, ये वाला भी ट्रू हो गया मेरे बेटा। आ जाइए डी पे, f is not surjective if the graph of f does not intersect at least one line parallel to, ये रहा आपके सामने। क्लियर हो गया? Thank you very much. मतलब कैन यू बिलीव? हाँ जी, ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। यहाँ मेरे को पता है मेरा वीडियो बिगनर्स भी देख रहे होंगे, मैंने पहले ही बोल दिया था एडवांस जो लेवल चलेगा वो बेसिक से एडवांस चलेगा, तो जाहिर सी बात है बिगनर भी देख रहा होगा। देख के हिलने की जरूरत नहीं है बेटा, हिलोगे तो तब जब एंट्रेंस एग्जाम वाले दिन वहाँ सेंटर में बैठे होगे, आपसे क्वेश्चन नहीं हिल रहा होगा। यही होता है, ये सच दिखाना बच्चों को बहुत ज़रूरी है। बहुत नोटिस कर लिया, बकवास चल रहा है यूट्यूब, बकवास जिसको कहते हैं वही सब चल रहा है, उल्टी सीधी चीज़ें भरी पड़ी हैं, बच्चे उसी को पिए जा रहे हैं, और एग्जाम तो क्या निकलेगा उससे। कभी सुना है मेरे यूट्यूब की क्लासेस देख के एंट्रेंस एग्जाम निकाल लिया? चीज़ी कंटेंट ही नहीं है वैसे किसी का। Sorry to say this, I am sorry. देखिए जरा यहाँ, A part, B part, C part, D part, चारों पार्ट्स करेक्ट हैं। एग्जाम में सिंगल करेक्ट वाले क्वेश्चंस भी आते हैं, एग्जाम में मल्टीपल करेक्ट वाले क्वेश्चंस भी आते हैं। इसको पॉज करके अच्छे से बना लीजिएगा भैया, ये चैलेंजिंग प्रॉब्लम है और ये 2019 में, दो साल पहले आया है, जब कोरोना शुरू शुरू हुआ था तब का क्वेश्चन है। हाँ जी, नेक्स्ट। यहाँ देखिए, यहाँ लिखा है सम यूजफुल एग्जाम्पल्स। <clears throat> भाई देखो, सम यूजफुल एग्जाम्पल्स डिस्कस करने से पहले बड़ी प्यारी चीज़ आने वाली है, <clears throat> वो प्यारी चीज़ आप लोगों के लिए। <clears throat> अगेन लेवल बेसिक से एडवांस जंप करने के लिए तैयार रहिए। लॉजिकल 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 क्वेश्चन पूछा जा रहा है आप सबसे। मेरे बेटा ये बताओ, वन वन फंक्शन ऑन टू होगा <clears throat> या on to function one one होगा? सही सुना आपने, वन वन होने से ऑन टू हो जाएगा या ऑन टू होने से वन वन हो जाएगा। अगर हमारे सामने सौ बच्चे हैं, आप ही से बात कर रहा हूँ, अगर हमारे सामने सौ बच्चे हैं और उनके सामने ये क्वेश्चन कॉइन किया गया है तो सम ऑफ देम will say कि पहला ट्रू है, सम ऑफ देम will say कि दूसरा ट्रू है, sum of them will say no idea, और बाकी कहेंगे दोनों ट्रू हैं दोनों फॉल्स है, कुछ मतलब समझ रहे हैं ना, कंफ्यूजन रहेगा नो आइडिया वाला। अब सुनिए जरा ध्यान से, देखो मेरे बेटा, बच्चा अगर ये कहता है कि वन वन से ऑन टू हो जाएगा या ऑन टू से वन वन हो जाएगा, पहले वाला वन वन से अगर ऑन टू हो जाता, अगर वन वन से ऑन टू हो जाता तो बेटा फिर वन वन ही करिए ना, ऑन टू पढ़ने की और प्रूव करने की जरूरत ही क्या है, मतलब वन वन से ऑन टू नहीं होता। लॉजिकली, लॉजिकली बात है एकदम, वन वन से ऑन टू नहीं होता। लाइकवाइज इधर, इधर अगर ऑन टू से ही वन वन हो जाता तो सारे क्वेश्चन में ऑन टू ही करो ना यार, वन वन प्रूव कर ही क्यों रहे हो, यानी कि ऑन टू से भी वन वन नहीं आएगा। एग्जाम्पल दुनिया भर के एग्जाम्पल आपके पास है, आप साथ आ जाओ बस, चुपचाप देखते रहो। ये एग्जाम्पल्स बड़े यूजफुल हैं भाई, अच्छे से कर लीजिएगा। देखिए पहला example, define f from close interval zero one to R by f x equal to x. Last class में भी बता चुका हूँ मैं, भूले ना होगे तुम लोग। जो आपका और हमारा डोमेन है बेटा वो इतना ही है बस, ये डोमेन है और इसका इमेज तो ये खुद ही आ जाएगा, दिख ही रहा होगा आप लोगों को। हाँ जी, जीरो का इमेज जीरो है मेरे बेटा, वन का इमेज वन है। अगर बीच में कोई पॉइंट लेंगे आप, हाफ हाफ लेंगे या वन बाई थ्री लेंगे तो उसका इमेज वो खुद आएगा। तो यहाँ आप सबको दिख रहा है, मुझे भी दिख रहा है कि डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स की डिस्टिंक्ट इमेजेस आ रही हैं, डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट आ रही हैं। तो ये फंक्शन डिस्टिंक्ट एलिमेंट्स को डिस्टिंक्ट इमेजेस पे लेके जा रहे हैं। तो वन वन तो हो गया, वन वन हो गया, लेकिन ऑन टू नहीं है। क्यों? लास्ट क्लास में भी बताया था, आज फिर बता रहा हूँ। अरे भाई जीरो वन के बाहर वाले का तो कोई प्रीमेज ही नहीं मिलेगा आपको। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे थ्री लिख दिया, थ्री के पास कोई प्रीमेज नहीं है, या माइनस वन ले लीजिए, कोई प्रीमेज नहीं है। क्लियर हो गया? तो ये फंक्शन क्या है और क्या नहीं है। This function is one one but not onto. Thank you.
वन वन है, ऑन टू नहीं है। सेकेंड क्वेश्चन आपको समझ में ही नहीं आएगा, थोड़ी देर में डिस्कस करेंगे। अभी आते हैं पहले थर्ड पे। सही सुना बेटा आपने, थर्ड पे, थर्ड पे आइए। हम्म। G from R to R square given by gx equal to xx and h from r square to r given by hxy is equal to x। बहुत ध्यान से देखिएगा, बड़े प्यारे क्वेश्चन हैं। थर्ड पार्ट कर रहे हैं और फोर्थ पार्ट कर रहे हैं आपके लिए, तीसरा और चौथा। तो थर्ड पार्ट में है रियल लाइन से r square given by g x equal to x x. देखो मेरे बेटा वन वन तो ऑब्वियस है, क्यों? अगर आपने जी ए को ले लिया जी बी तो यहाँ से मिलेगा ए ए और वहाँ से मिलेगा बी बी, दोनों को कंपेयर करके आपको मिलेगा ए इक्वल टू बी। समझ में आ गया? तो अगर जी ए जी बी के बराबर है, दिस इंप्लाइज ए बी के बराबर है, दिस इंप्लाइज वन वन, तो ये वाला फंक्शन वन वन तो है, लेकिन ऑन टू नहीं है। क्यों भाई ऑन टू क्यों नहीं है? ऑन टू इसीलिए नहीं है मेरे बेटा, डायग्रामेटिकली चीजों को समझने की कोशिश कीजिए। झगड़ा झगड़ा करने से कुछ नहीं मिलेगा, ना तुम्हें ना मुझे, कुछ नहीं मिलेगा झगड़ा करने से। ये कह रहा है कि भैया अगर हमने x लिखा तो x का इमेज वो है जिसमें दोनों कोऑर्डिनेट्स x हैं। अच्छा जी, P का इमेज वो है जिसमें दोनों कोऑर्डिनेट्स P हैं। तो बेटा आपको कुछ नजर आ रहा है? अगर मैं उधर जाऊँ, उधर आर स्क्वायर में जाऊँ, तो आर स्क्वायर में सिर्फ वही वही एलिमेंट्स का प्री इमेज मैं निकाल पाऊँगा जिसके दोनों कोऑर्डिनेट्स बराबर बराबर हैं। अल्फा कॉमा अल्फा का प्री इमेज तो आ जाएगा, लेकिन अगर मैंने यहाँ लिख दिया अल्फा कॉमा बीटा तो प्री इमेज नहीं आ पाएगा। यहाँ से पता लग गया आपको, वन जीरो ले लीजिए, जीरो वन ले लीजिए, कुछ भी ले लीजिए। क्लियरली क्लियरली साथ रहना मेरे बेटा। One two belongs to R square has no pre image. उसके लिए भी मैं रीजन दे देता हूं। अगर वन टू का आपने प्री इमेज लिया तो क्या होगा? One two has a pre image, यानी one two is equal to g of कुछ भी ले लीजिए, पी ले लीजिए, यानी वन टू बराबर है पी कॉमा पी। अब इसको पी लो, यानी वन बराबर है पी के और टू बराबर है पी के, यानी वन और टू तो बराबर हो गए। तो this gives you a contradiction. I hope this is very very clear to all of you. ऐसे काम होता है। ये लिखा है ना सम यूजफुल एग्जांपल्स, तुम्हें क्या पता कहाँ काम आएँगे, बड़े काम की चीज़ है भाई। आ जाओ सी पार्ट पे आ रहा हूँ मैं, <clears throat> थर्ड पार्ट पे। बेटा क्या है और क्या नहीं है ये particular function. This function is one one not onto.
अब आते हैं लास्ट वाले पे, फोर्थ वाले पे। अपना अच्छे से वीडियो पॉज कीजिए, नोट्स बनाइए, खूब अच्छे से लिख लीजिएगा प्लीज़। आप ही से बात कर रहा हूँ, कोई और तो है नहीं इधर। पॉज करके नोट्स बना लेना बहुत अच्छे से, ठीक है? कोई टाइम पास नहीं चल रहा है यहाँ, काम चल रहा है अच्छे से। नेक्स्ट फोर्थ एच फंक्शन है, h x y is equal x. हाँ जी, देखते ही पता लग रहा है वाई का तो कोई रोल ही नहीं है आंसर में। सही सुना आपने, वाई का कोई इंपॉर्टेंस नहीं है, कुछ भी लेते रहिए। हाँ, वेट फॉर अ सेकेंड, जल्दी से बताओ, आप ही सबसे बात कर रहा हूँ, फटाफट बताइए बेटा मेरे। What is f of one two, h of one two, what what is h of one three, what is h of one comma दो हज़ार बाईस? भाई इन सब का आंसर तो वन ही आएगा। थैंक यू वेरी मच। ओहो, डिफरेंट एलिमेंट्स का तो सेम इमेज आ रहा है, गया one one, h is not one one. Clear हो गया आप सबको? I hope this is very very clear to all of you, सबको बात समझ में आ रही है। तो ये फंक्शन, ये फंक्शन वन वन नहीं है। तो व्हाट अबाउट ऑन टू? बेटा ऑन टू दिखाते हैं आपको। ये रियल लाइन है मेरे बेटा, ये आर स्क्वायर है मेरे बेटा। अगर आपने यहाँ ए बी लिखा है, ए बी, तो what is h of a b? पहला coordinate a. Yes, just wait for a second. तो यहीं से आपको आइडिया लग गया, और आइडिया दे देते हैं। अगर एक्स वाई लिखा तो what is the image? X. तो बेटा जरा उल्टा हो, अगर आपको ए का प्रीइमेज चाहिए तो ऐसा ऐसा ऑर्डर्ड पेयर लीजिए जिसका पहला कोऑर्डिनेट ए है, दूसरा, अरे दूसरे को मारिए गोली। अगर आपको एक्स का प्रीइमेज चाहिए तो ऐसा ऑर्डर्ड पेयर उठाइए जिसका पहला कोऑर्डिनेट एक्स है, दूसरे को मारिए गोली। सेम ही है, वन का प्रीइमेज समझ में आ गया, वन का कितनी प्रीइमेजेस हो जाएंगी वन की, कोई भी एलिमेंट ले लो सबके प्रीइमेज आ जाएगी। I hope this is very very clear to all of you. तो अगर आपने यहाँ अल्फा लिखा है तो what is the preimage of alpha? Anybody can decide. ये लो alpha comma one, alpha comma two, alpha comma three, alpha comma आपका नाम, हाँ वो भी चल जाएगा। क्लियर हो गया? तो क्या है और क्या नहीं है, ये वन वन तो नहीं था, ऑन टू है। लेकिन I hope ये एग्जाम्पल्स आपको अच्छे लग रहे हैं, क्लियर हो रहे हैं। खूब अच्छे से नोट्स बना लीजिएगा, मैं फिर कह रहा हूँ। हाँ जी, लास्ट वाला एग्जाम्पल फोर क्या है मेरे बेटा?
हाँ जी, आप सभी के लिए लाइफ का लेसन ऐसा क्या है सर इसमें? अरे भाई थर्ड और फोर्थ पार्ट देखिए और खुश हो जाइए कि आपकी झोली भर गई एग्जाम्पल से। देखो मेरे बेटा, थर्ड किस चीज़ का एग्जाम्पल है? Example of a function which is one one but not onto. Fourth किसका एग्जाम्पल है? Example of a function which is onto but not one one. समझ में आ गया? कोई पूछता है फटाक से एग्जाम्पल दो, ये ऐसा नहीं होता। तो वन वन से ऑन टू नहीं होगा, ऑन टू से वन वन नहीं होगा। सर यहाँ भी था, ये ठीक है, ये भी थे। अभी आपने पहला डिस्कस कर लिया, थर्ड डिस्कस कर लिया, फोर्थ डिस्कस कर लिया, सेकंड वाले को छोड़ना बुद्धिमानी नहीं है, समझदारी नहीं है। तो अभी सेकंड वाले को करते हैं। अभी इतना पॉज करके अच्छे से नोट्स वगैरह बना लीजिएगा बहुत अच्छे से। Now next, second वाले को पढ़ने के लिए, सेकंड वाले को पढ़ने के लिए किन चीज़ों की ज़रूरत है आपको? देखो मेरे बेटा, समथिंग कॉल्ड पावर सेट। हाँ सही सुना आपने, power set. What is power set? I know you are very powerful, I know, I know, but please, if x is any set, कोई भी सेट है, then जो इसका पावर सेट होगा, power set P X, P X will be collection, ये कलेक्शन लिखा है, of all subsets of X. ऐसे ही होता है मेरे बेटा, ऐसे ही होता है। इसके बारे में और ज़्यादा डिटेल में पढ़ेंगे। अभी देखिए ज़रा छोटा सा एग्जाम्पल मान लीजिए थोड़ी देर के लिए, अब मान भी लो, सपोज ए में सिर्फ दो एलिमेंट्स हैं, वन एंड टू। बेटा इसके कॉरस्पॉन्डिंग वहाँ क्या क्या सबसेट्स बनेंगे? सबसे पहले तो एम्प्टी सेट आएगा ही आएगा, वो तो आना ही है एम्प्टी सेट। उसके बाद सिंगलटन और उसके बाद एक खुद। I hope this is very very clear to all of you कि ए में क्या है और कॉरस्पॉन्डिंग पी ए में क्या होगा। पी ए में कलेक्शन ऑफ ऑल सबसेट्स, जो भी सबसेट ए में घुसे हुए हैं वो सब के सब यहाँ एज ए मेंबर आपको नजर आएँगे। अच्छा जी, अब प्रेजेंट क्वेश्चन में देखिए, प्रेजेंट क्वेश्चन में क्या है, ये सेकंड वाला, सेकंड वाले की बात कर रहा हूँ। बड़ा प्यारा क्वेश्चन है भाई। F from natural numbers to power set of n. Yes, power set of natural numbers. अच्छा, इसका डायग्राम बना के दिखाते हैं आपको, थोड़ा और बड़ा बना देते हैं, बड़ा बड़ा अच्छा लगता है ना थोड़ा आप लोगों को।
हाँ जी, नेचुरल नंबर्स में तो पता नहीं क्या क्या आएगा, one two three four and so on. तो पावर सेट में क्या क्या आ सकता है भाई? पहले तो फाइव आएगा, फिर सारे सिंगलटन्स आएंगे एक एक करके, वही बेचारे ख़त्म नहीं होंगे। उसके बाद डबल वालों का नंबर आएगा two three and so on, फिर ट्रिपल वालों का ना, so many thing, so many, पता नहीं दुनिया भर की चीज़ें लिखी हुई हैं, बट ये ज़रूर है कि ये सिंगलटन्स पार्ट है। अच्छा, गिवन फंक्शन देखते हैं क्या है बेटा, वो एन को कहाँ लेके जा रहा है? सिंगलटन एन पे, वन को सिंगलटन वन, टू को सिंग, हाँ ये फंक्शन है दिया हुआ, ये फंक्शन डिफाइन किया हुआ है भाई। वन को वन पे, सिंगलटन वन पे, टू को सिंगलटन टू पे, थ्री को you know what, you know what, I, I think, I think ये फंक्शन वन वन है। क्यों? अगर एफ एम बराबर है एफ एन के, तो मेरे बेटा यहाँ से आएगा सिंगलटन एम बराबर हुआ सिंगलटन एन के, दोनों सेट्स बराबर हैं, एलिमेंट्स भी बराबर आ जाएंगे, यहाँ भी एक है वहाँ भी एक है, तो यानी M is equal N. Clear हो गया? तो ये फंक्शन वन वन तो है लेकिन ऑन टू नहीं है। क्यों? डबल वाले हो गए, ट्रिपल वाले हो गए, उनका तो प्रीइमेज ही नहीं है, फिर भी बच्चों की तरह जस्टिफाई कर ही लेते हैं। ऑन टू के लिए नहीं आएगा, we have no preimage of, कोई भी सेट ले लीजिए, चलिए टू कॉमा थ्री ले लेते हैं। रीजन मतलब सिंगलटन को छोड़ के, सिंगलटन सेट को छोड़ के किसी का कोई प्रीइमेज नहीं मिलेगा आपको, ना डबल वालों का मिलेगा, ना ट्रिपल वालों का मिलेगा, ना you know, समझ रहे हैं, फाइव का भी नहीं मिलेगा। हाँ जी, रीजन, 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 अगर ये टू थ्री का प्रीइमेज है, अगर टू थ्री के पास प्रीइमेज है तो two three can be written as f of some k, f of k, यानी two comma three can be written as singleton k, यानी ये, ये इस सेट के मेंबर्स उस सेट के मेंबर्स के बराबर है, यहाँ तो एक ही मेंबर है तो ये एक मेंबर दोनों के बराबर हो जाएगा, यानी टू भी के के बराबर है और थ्री भी के के बराबर है, that means to और थ्री बराबर है। So again this gives you a contradiction, this is not possible. I hope this is very very clear to all of you. बेटा ये अगेन बड़ा प्यारा एग्जांपल आपके लिए लेके आए हैं, क्या है और क्या नहीं है अच्छे से नोटिस कर लीजिए, क्योंकि चीज ही नोटिस करने लायक है भाई, तुम नहीं करोगे तो कौन करेगा। ये क्या है और क्या नहीं है। Again this is one one but not onto. बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको दे दिए गए हैं जो आपको खुश कर देंगे जब आप पढ़ेंगे तो। समझ में आ गया? अब भाई आगे, आगे इसके बाद क्या है, image and inverse image graphically. बेटा उसमें तो थोड़ा टाइम लगेगा and we have to prepare for next session. तो I hope आज की क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा फ्रूटफुल रही। मैं फिर से वही रिपीट करूँगा, वीडियो पॉज करके, पॉज करके अच्छे से नोट्स वगैरह बना लीजिएगा। ये जो एग्जाम्पल्स आपको दिए गए हैं अभी, ये, ये बड़े प्यारे एग्जाम्पल्स हैं, क्योंकि बच्चों के दिमाग में एंड तक रहता है, वन वन से ऑन टू आएगा, ऑन टू से वन वन आएगा, किससे क्या आएगा क्या नहीं आएगा, that should be very very clear to all of you. अच्छा, अब एक छोटी सी चीज़ जो लास्ट क्लास में रह गई थी बेटा, मैंने आपको बताया था मैथमेटिक्स में Functions सब जगह हैं, सब जगह हैं। Real analysis, group theory, ring theory, you know कैसे कैसे बताया था। रियल में लिमिट कॉन्टिनेंट डेरिवेबिलिटी है, सीक्वेंस सीरीज में भी आएगा Functions, चिंता मत करिए। यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस, रिमन इंटीग्रेशन, पता नहीं क्या क्या है। और ग्रुप थ्योरी में ग्रुप होमोमॉर्फिज्म्स, ऑटोमॉर्फिज्म्स, रिंग में भी वही है। मैट्रिक स्पेस में डिस्टेंस फंक्शन, वो फंक्शन है। प्रोबेबिलिटी स्टैट्स में पीएमएफ, पीडीएफ, मैंने लास्ट क्लास में भी ये चीज़ें बोली हैं, अभी फिर से इसलिए बोल रहा हूँ कि आपको इसका इंपॉर्टेंस समझ में आ जाए। कोई भी मैथमेटिक्स का फील्ड इससे अछूता नहीं है। अगर बच्चे रियल एनालिसिस के बाद अगर किसी चीज़ का सबसे ज़्यादा प्रिपरेशन करते हैं मैथमेटिक्स को लेके, तो बेटा वो है लीनियर अलजेब्रा। लीनियर अलजेब्रा का नाम लास्ट क्लास में नहीं लिया गया था, बच्चों ने बोला सर क्यों नहीं लिया, आप ले लेते हैं। लीनियर अलजेब्रा में हम लोग लीनियर ट्रांसफॉर्मेशंस पढ़ते हैं, वही स्केलर मल्टीपल और सम प्रॉपर्टी। बेटा वो भी तो Functions ही हैं, डोमेन कोडोमेन रेंज तो वहाँ भी भर भर के आया हुआ है, एग्जाम्स में आता है, समझ में आ गया। तो I hope आज की क्लास आपके लिए बहुत फ्रूटफुल रही। लास्ट क्लास क्लास वन था, आज क्लास टू है, अभी दो तीन चार क्लासेस और लगेंगी। Thank you very much, thanks for coming, thank you.